Hello guys, welcome to GA.Automotive and आज हम आए हैं फॉर Citroën C3 का वॉक अराउंड। Citroën C3 का सेकंड प्रोडक्ट है इंडियन मार्केट में C5 Aircross के बाद। C3 बेसिकली एक बजट फ्रेंडली hatchback है जो कि डायरेक्टली राइवल करेगी to cars like Tata Punch, Nissan Magnite and Renault Kiger. Engine options की बात करें तो इसमें आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं, एक 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन जो कि आता है 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ, and the second one 1.2 litre turbocharge petrol engine जो कि आता है 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ। सो, आपको इसमें डीजल इंजन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों ही अवेलेबल नहीं है। C3 सिर्फ दो वेरिएंट्स में अवेलेबल होगी, लाइव एंड फील। आज हम बात करेंगे top end that is feel variant के बारे में एंड जानेंगे कि क्या आपको Citroën C3 कंसीडर करनी चाहिए या नहीं। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब चलते हैं वीडियो में।
स्टार्ट करते हैं हम कार की फ्रंट डिज़ाइन से। फ्रंट में आपको Citroën का जो बेसिकली डिज़ाइन लैंग्वेज होता है वही कंटिन्यू किया गया है। फ्रंट में आपको दो डी आर एल्स मिल जाएगी कुछ इस शेप में, रेगुलर हेलोजन बेस्ड हेडलैम्प्स, दो क्रोम की स्ट्रिप्स फ्रंट में, और जो Citroën का लोगो है वो उसी में नीटली इंटीग्रेट किया जाता है। नीचे सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट एंड ऐसे कुछ लगते हैं इसके fog lamps, regular halogen based fog lamps मिलेंगे आपको। एंड कुछ ऐसा लगता है इसका फ्रंट एंड। फ्रंट से गाड़ी की डिज़ाइन लैंग्वेज काफ़ी सिंपल रखी गई है, पर कार काफ़ी अच्छी लगती है। काफ़ी लोगों को फ्रंट से Citroën C3 काफ़ी पसंद आने वाली है। Let us now move on to the side profile. 15 inch के स्टील व्हील्स मिल जाते हैं व्हील कैप्स के साथ। व्हील कैप्स की डिज़ाइन कॉन्फ़िगरेबल है, so customers can choose delivery से पहले जो भी डिज़ाइन होने चाहिए। कस्टमर्स एलॉय व्हील्स के लिए भी ऑप्ट कर सकते हैं as an additional accessory. Turn indicators यहाँ फेंडर पर प्लेस्ड है। O R V M dual tone finished. ऐसे कुछ लगते हैं इसके डोर हैंडल्स। की को मैनुअली इंसर्ट करके ओपन करना पड़ेगा डोर को, चाइल्ड लॉक अंदर मिलता है। एंड ऐसी कुछ लगती है साइड प्रोफाइल से। जो व्हील बेस है Citroën C3 का वो पूरे सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है एंड उसका क्या फ़ायदा है we will understand that in second row. Dual tone finished roof, roof rails आ जाती है एंड रेगुलर एंटीना टॉप पर। अब चलते हैं रियर डिज़ाइन पर। ऐसे कुछ लगते हैं इसके rear tail lamps. Turn indicators यहीं पर प्लेस्ड है। आपको बैजिंग मिल जाती है C3 की, लोगो Citroën का। यहाँ पर बैजिंग नहीं दी गई है प्योर टेक की। अगर ये टर्बो वेरिएंट होता तो यहाँ पे प्योर टेक की बैजिंग होती। नॉन टर्बो वेरिएंट्स पे कोई भी बैजिंग आपको लेफ्ट साइड पे नहीं मिलती। ऐसा कुछ लगता है इसका ओवरऑल रियर एंड।
दो front park reverse parking sensors reverse bumper पर प्लेस किए गए हैं अलॉन्ग विथ रिफ्लेक्टर्स। अब चलते हैं, बात करते हैं बूट की। यहाँ पे आपको एक बटन प्लेस किया जाता है, जस्ट उसे प्रेस करना है एंड ओपन हो जाती है। आपको ओवरऑल बूट space मिलता है 315 लीटर्स का। कोई भी हेलोजन लैंप या कुछ भी प्लेस नहीं किया गया है। आपको यहाँ पे एक हुक मिलता है जहाँ पे अपना स्टोरेज हैंग कर सकते हैं, पार्सल ट्रे। सो ये सब था एक्सटीरियर के बारे में। अब बूट को बंद करते हैं और चलते हैं गाड़ी के अंदर। अब बात करते हैं Citroën C3 के इंटीरियर्स के बारे में। सबसे पहले ड्राइवर साइड डोर पे आपको दोनों फ्रंट पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ग्रैब हैंडल यहाँ पे प्लेस किया गया है डोर को क्लोज़ करने के लिए। अंडरनीथ space दी गई है वन लीटर बॉटल के लिए और थोड़ी सी एडिशनल space यहाँ पे मिल जाती है आपको। सिल्वर फिनिश में इंटीरियर डोर हैंडल और सबसे पहला ओल्ड स्कूल फीचर जो ये कार को इंटीरियर में मिलता है that is manually adjustable ORVM। ये एक ऐसा फीचर है जो ऑफकोर्स दिया जाना चाहिए था, पर ये कॉस्ट कटिंग में हट चुका है। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM हमेशा से एक गुड फीचर है, पर इसमें आपको मैनुअली एडजस्टेबल मिलता है। कार की चाबी की बात कर ले तो आपको सिर्फ दो बटन्स मिलते हैं, लॉक अनलॉक करने के लिए और ये है मैनुअल की यहाँ पे इंसर्ट करने के लिए। सीट्स की बात कर लें, सीट्स में आपको फैब्रिक फिनिश मिलता है जिनका comfort और कन्वीनियंस अच्छा है। ओवरऑल ऑरेंज स्टिचिंग मिल जाती है अराउंड द सीट्स और कुछ ऐसी लगती है ओवरऑल सीट्स फ्रंट से। जो सीट्स है वो मैनुअली एडजस्टेबल रीच हाइट के लिए और रिक्लाइन के लिए। अब चलते हैं इंटीरियर्स के अंदर। उससे पहले दो कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, ये फॉग लैम्प के लिए और ये चाइल्ड लॉक के लिए। सेकेंड ओल्ड स्कूल फीचर जो हेडलाइट लेवलिंग का मैकेनिज्म है वो काफ़ी मैनुअली दिया हुआ है। जो इलेक्ट्रिकल लेवलिंग आती है वो देनी चाहिए थी, but again cost cutting aggressive pricing के लिए। अब चलते हैं ड्राइवर सीट पे और बात करते हैं इंटीरियर्स के बारे में। अब बात करते हैं Citroën C3 के इंटीरियर के बारे में ड्राइवर सीट से। Let us first start the car. कुछ ऐसा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है जो अगेन एक डिसअपॉइंटिंग फैक्टर है। आपको बीच में एक छोटी सी डिस्प्ले मिलती है जिसमें खाली डिजिटल स्पीडोमीटर मिलता है, आपको इसमें कोई भी तरह का टैकोमीटर नहीं मिलता। ऑफकोर्स Citroën इसे काफ़ी बेटर डिज़ाइन कर सकता था। और जो कंट्रोल्स दिए गए इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के वो वहीं पे ये बटन प्रोवाइड किया गया है, तो आप सारे इन्फॉर्मेशन से स्क्रॉल थ्रू कर सकते हैं जो शो करता है odometer, trip A, trip B और सारी इन्फॉर्मेशन जो भी आपको देखनी हो। स्टीयरिंग व्हील की बात करें, स्टीयरिंग व्हील काफ़ी कॉम्पैक्ट और छोटा सा है। लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील आपको नहीं मिलता। लेफ्ट साइड पे कोई भी कंट्रोल्स प्रोवाइड नहीं किए गए हैं, बीच में Citroën का लोगो। राइट साइड पे कंट्रोल्स मिल जाते हैं आपको म्यूजिक सिस्टम के और ये कंट्रोल है वॉइस कमांड का। यहाँ पे कंट्रोल्स हेडलाइट्स, DRLs और टर्न इंडिकेटर का। यहाँ पे कंट्रोल्स फॉर वाइपर्स और कुछ ऐसा लगता है इसका स्टीयरिंग व्हील।
बात कर लें सबसे बड़े हाईलाइट की इंटीरियर में, तो वो है इसकी 10 इंच की touch screen infotainment system. Surprising factor, आपको इसमें wirelessly Android Auto and Apple CarPlay connectivity मिलती है, जो काफ़ी अच्छे फीचर है। एंड ओवरऑल जो टच स्क्रीन डिस्प्ले है वो काफ़ी ईजी और काफ़ी कन्वीनियंट है यूज़ करने में। ओवरऑल बाकी सब जो हमने ओल्ड स्कूल features देखे उनके साथ 10 इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम काफ़ी सरप्राइजिंग लगेगी, but again a good feature to have in your car. यहाँ पे दो एसी वेंट्स मिलते हैं आपको, manual adjustment for AC, automatic climate control AC नहीं मिलता आपको, USB port, hazard light और 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट। यहाँ पे आपको एडिशनल space मिलती है जहाँ पे आप दो मोबाइल रख सकते हैं आराम से, और उसके अंडरनीथ भी space दी गई है। Twin cup holders, manual gear box, manual hand brake और यहाँ छोटी सी space दी गई है। रियर पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। मैनुअल डिमिंग IRVM ओवरऑल, यहाँ पे हेलोजन लाइट प्लेस की गई है। यहाँ पे आपको कोई भी कंट्रोल नहीं मिलते मैनुअल डिमिंग के लिए, इसलिए आपको ऐसा कुछ मिलता है। सनवाइजर्स की बात कर लें, वैनिटी मिरर ड्राइवर साइड पे नहीं मिलता, बट आपको को ड्राइवर साइड पे मिल जाता है। ऐसा कुछ लगता है इसका ओवरऑल डैशबोर्ड। यहाँ पे आपको सिल्वर सॉर्ट ऑफ फिनिश दी गई है डॉट डिज़ाइन के साथ, जो ओवरऑल इंटीरियर्स के साथ काफ़ी अच्छी लगती है। यहाँ पे छोटी सी space दी गई है ओवरऑल। और अगर ग्लव बॉक्स की बात कर लें तो ऐसा कुछ डिसेंटली साइज ग्लव बॉक्स आपको मिल जाता है। सो ये था इंटीरियर के बारे में। इंटीरियर में ओवरऑल Citroën C3 काफ़ी features हमने जो बात की वो मिस आउट करती है, लेकिन काफ़ी सरप्राइजिंग फैक्टर्स भी हैं इसके इंटीरियर में। ओवरऑल फॉर अग्रेसिव प्राइसिंग काफ़ी कॉस्ट कटिंग की गई है। अब बात करते हैं Citroën C3 के सेकेंड रो के बारे में कि टर्म्स ऑफ space और comfort कैसी है। डोर की बात कर ले, डोर पे आपको ज़्यादा ऑप्शंस नहीं मिलते। यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल है डोर क्लोज करने के लिए। सिल्वर फिनिश में इंटीरियर डोर हैंडल दिया गया है। नीचे थोड़ी सी space बॉटल रखने के लिए। अब रेफरेंस के लिए दो छोटी बॉटल्स रखी गई है टू अंडरस्टैंड कि आपको space कितना मिल जाता है। यहाँ पे स्पीकर यहाँ पे प्लेस्ड है। जो सीट्स है वो सेम फैब्रिक फिनिश के साथ आती है जो हमने आगे देखी। ऑरेंज स्टिचिंग दी गई है ऑल ओवर। जो फील और comfort है इन सीट्स का वो काफ़ी अच्छा है। दो फिक्स्ड हेडरेस्ट पीछे। गाड़ी में ओवरऑल चार हेडरेस्ट आते हैं और चारों के चारों फिक्स्ड है, कोई भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलता आपको Citroën C3 में। अब चलते हैं सेकेंड रो के अंदर और बात करते हैं space और comfort की। मेरी हाइट 6 फीट 2 इंचेस है एंड जो ड्राइवर सीट है वो मेरे हाइट से एडजस्टेड है। And as you can see tall heighted person के लिए जो नी रूम और लेग रूम है वो काफ़ी अच्छा अवेलेबल है। जो व्हील बेस होता है वो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एज मेंशनड Citroën C3 का जो व्हील बेस है वो पूरे सेगमेंट में सबसे अच्छा है and that is why tall heighted person के लिए भी space काफ़ी अच्छा मिलता है। अब बात करते हैं थाई सपोर्ट की। तो thigh support as you can see decent enough मिलता है टॉल हाइटेड पर्सन के लिए। मीडियम और शॉर्ट हाइटेड के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा।
आपको यहाँ पे मैगजीन होल्डर मिल जाता है ड्राइवर सीट के पीछे। बाकी features की बात करें तो यहाँ पे आपको दो चार्जिंग सॉकेट्स प्लेस्ड किए गए हैं रियर पैसेंजर्स के लिए। यहाँ पे एडिशनल space और जो दो पावर विंडो है उनके कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं। दो ग्रैब हैंडल्स दिए जाते हैं आपको ईच साइड पे। एज मेंशन्ड दोनों हेडरेस्ट एडजस्टेबल नहीं है, फिक्स्ड आते हैं। space की बात कर लें, क्या तीन एडल्ट्स पीछे बैठ सकते हैं? कल लॉन्च इवेंट पे वी ट्राइड, तीन एडल्ट्स बैठ सकते हैं आराम से, क्योंकि गाड़ी की विड्थ काफ़ी अच्छी है एंड दैट इज़ वाई तीन एडल्ट्स बैठ सकते हैं, but not for a long time. In short short distances के लिए तीन एडल्ट्स आराम से कंफर्टेबली बैठ जाएंगे। लॉन्ग डिस्टेंसेस में दो एडल्ट्स और एक बच्चा बीच में, वो काफ़ी बेटर रहेगा। ओवरऑल जो Citroën की स्ट्रैटेजी रही है C3 के साथ, अगर हम कार को समझें तो वो रही है main focus drive, comfort, convenience और space पर। ऑल्दो काफ़ी features मिस कर दिए लाइक एलॉय व्हील्स, आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बेटर दिया जाना चाहिए था, electrically adjustable O R V Ms and so on. But Citroen C3 का मेन फोकस space, comfort और कन्वीनियंस पे रहा है। Though it has lost a few features, but इसकी प्राइसिंग काफ़ी अग्रेसिव की जाएगी।
सो ये था Citroën C3 का वॉक अराउंड। Citroën ने अभी तक C3 के प्राइजेस रिवील नहीं किए हैं। प्राइजेस रिवील होंगे ट्वेंटियथ जुलाई को, so we have to wait till then. लेकिन the amount of cost cutting जो की गई है एंड द features जो Citroën दे रही है उसको देख के ये लग रहा है कि Citroën C3 को काफ़ी अग्रेसिवली प्राइस करने वाला है। आप कमेंट से बताइए what are your thoughts about the C3 and what should be the price according to you. And हाँ, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब भी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much.